नमस्कार जैश्रकुष्णा प्रणाम जन्मकुंडी में तत्थ्य यदि आपको समझ में आगे तो आप अपने हाथों से अपना इलाज कर सकते हैं जोतिस के सुत्र ही विशिष्ट रूप से आपके मनोबल को गिराते हैं उठाते हैं यदि आपको सुत्र समझ में आगे जोतिस के तो फिर आप कभी भी हीन भावना से ग्रसित नहीं होगे इसलिए आए हम चलते हैं जोतिस के इस मनोविज्ञान पर आध्यात्मिज्ञान पर रिश्यों की परमपरा पर चर्चा करते हैं आज वैसे तो हम नवान शिचक्री की चर्चा कर रहे हैं लेकिन यहां पर आपको चठे भाव से लेकरके कुछ सिद्धान्त समझने ही ही हमने चार्ट इसलिए बनाके रखा है कि आपको उस सिद्धान्तों को समझने में कोई कठिनाई न हो जोतिश में चठा घर यानि ये भाव हमेशा दुखदाई नहीं होता सुखदाई भी होता है पूर्व अवस्था और उत्तर अवस्था दो प्रकार की अवस्थाएं मनुश्की होती है पचास से पहले की अवस्था और पचास के बाद की अवस्था में प्राया आपने देखा होगा जीवन के प्रणाम बदल जाते हैं कई कई लोगों का प्रथम चरण जीवन का बड़ा सुखदाई होता है और कई लोगों का अंतिम चरण सुखदाई होता है प्रथम चरण दुखदाई होता है तो इस दान्त को हम समझेंगे कि प्रथम चरण में सुखदाई दुखदाई का कारण क्या है आखिर यह जो तश बताता है जन्म कुंडली में जिस व्यक्ति का लगन भाव मजबूत है उस व्यक्ति को यारी शुभ ग्रह बैठा है तो उस व्यक्ति को जीवन के प्रथम चरण बाल्य आवस्था में सुख की प्राप्ति होगी माल लिजे यहां पर मंगल की राशी ब्रिश्चिक है अब यहां पर यदी सूर्य उपस्थित हो जाएं तो मंगल के मित्र होने के नाते जीवन की प्रथम अवस्था जातक की अनुशासनात्मक होगी यह व्यक्ति एक राजकुमार की तरह है राजा के पुत्र की भाती नौकर चाकर पर अपना अंकुस रखने वाला होगा बड़े घर में जन्म ले करके धनवान होना और धनवान व्यक्ति के पास अभिमान होना स्वाभाविक है तो यदि यहाँ पर मंगल के मित्र सूर्य यदि बैठ गए तो जातक में दूसरे पर अपना प्रभुत्त जमाने का सुभा होगा प्रथम चरण की अवस्था उसकी ऐसी होगी चलिए एक या विश्य होगा अब बुरी अवस्था क्या होगी यदि जातक की जन्मकुण्ली में ये बुद्ध जो की अश्टम भाव का स्वामी है लग्ण में बैठ जाए तो जातक की प्रथम अवस्था दुखदाई हो जाएगी कैसे यह अश्टम अस्थान रोगों का रोगों का घर चठा है लेकिन अश्टम अस्थान मृत्यों के कारणों का पता चलाता है अगर अश्टम भाव का स्वामी लग्ण में बैठा हो तो जातक बच्पन में अतिंत दुखी अवस्था रोगी अवस्था मृत्प्राय अवस्था में कष्ट भोगता है कई प्रकार के रोग तो अश्टम भाव का स्वामी लगन में हो गया तो जातक कि पहली अवस्था रोगी हो गई, दुखी हो गई लेकिन यदि यहाँ पर मंगल के मित्र ही हैं, ब्रहस पती लगन में बैठ जाएं तो जातक कि प्रथम अवस्था आध्यात्मिक होगी, सुखद होगी, वैभव संपन होगी और उसके बाद दुत्ती अवस्था पर आ जाते हैं चुकि दुत्ती अवस्था यहाँ पर जो नाइन्थ लिखा हुआ है दूसरा घर यह बचपन, बच्चा जब थोड़ा बड़ा होता है तो उसे सिक्षा के लिए कहीं न कहीं देखना जरूरी है तो यह सिक्षा का घर है बचपन की यहाँ पर जो राशी है उसके मित्रग्र है, बैठे हों या मित्रग्रहों की दृष्टी पढ़ती हो तो उसकी बिद्या यानि प्रथम चरण की अवस्था बढ़िया होगी ठीक है लेकिन यहाँ पर यदी, शनी, राहू जैसे ग्रह बैठे होंगे तो बचपन में उसकी बिद्या दूशित हो जाएगी, बचपन में उसकी पढ़ाई खराब हो जाएगी उसकी वानी जल्दी नहीं फूटेगी, उसको बोलने की बहुत अच्छी तमीज नहीं होगी मेरा मुल सुत्र है बचपन की अवस्था, दुखा दिया, सुखा दिया, मान लीजिये यहाँ पर शुभग्रह बैठा है कोई भी, बेशक यहाँ बुद्ध बैठ जाएग, शुभग्रह है, चंद्रमा बैठ जाएग, शुभग्रह है ब्रहस्पती की बात हम कर चुके, तो जातक की सिक्षा अच्छी होगी और जातक बचपन में ही कुशागर बुद्धी से जब आगे पढ़ाई में बढ़ेगा तो ठीक तीसरा चरण, जो मित्रों का घर है, छोटे भाई, बंधूं का घर है ठीक तीसरी अवस्था, अब हम इसको एक तरह से आपको प्रेक्टिकली समझाते ही ये बच्पन आठ वर्ष तक, ये बच्पन नो, आठ, नो, सत्रा और दस, सत्ताइस सत्रा साल की उमर के बाद जब अठारवे में पहुँचेगा तो यहाँ पर बैठे हुए ग्रहे, जातक के बल, पौरुश, आत्मियता अपने कोटुम्बिक परिजनों के साथ, छोटे भाई, बहनों के साथ किस तरह का ब्योहार इत्यादी दर्शाते हैं? यदि यहाँ पर मालिजे शनी की राशी मकर है, बेशक यहाँ पर शनी बैठे हो, तो जातक के पास बच्चपन में 27 साल तक सब सुख यहाँ भी बढ़िया हो गया, अगर यह भी बढ़िया हो गया, तो यह भी बढ़िया हो गया यहाँ तीसरे घर में बैठे हुए क्रूर ग्रहे बल देते हैं, सौम में ग्रहे थोड़ा निर्बल बना देते हैं शीतल बना देते हैं, सुभाव स्वीट कर देते हैं, स्वाफटनेस आ जाती है, लेकिन वो सिर्फ मुह से बोल सकता है, क्रिया नहीं कर सकता, अगर यहां स्वाफट ग्रह बैठे होंगे तो, यदि यहां हार्ड ग्रह बैठे हैं, हम क्रूर भी कह सकते हैं, अब क्रूर ग्रह कहा गया है और बुद्ध को जिस ग्रह के साथ होगा वैसा कहा गया है तो मंगल सूर्य जैसे ग्रह यदि यहां बैठे हैं तो जातक की उर्जा बड़ी ज्यादा होगी और जातक किसी भी कार्य को करने में साहस पूर्वक आगे बढ़ेगा और करके दम लेगा जिद्धी होगा अपनी उस बात को संपूर्ण तया निवाने का प्रयास करेगा यदि तीसरे घर में बैठा हुआ कोई ग्रह है क्रूर है तो पर सव मिग्रह है तो जातक में मिलन सारिता तो जरूर होगी लेकिन वो ब्यवहार अदा नहीं कर पाएगा ठीक है 27 साल की अवस्था हो गई अब जातक को अपने कर्मों के द्वारा मकान बनाना गाड़ी लेना अच्छी यात्रा घूमना फिरना नदी सरोवर इत्याद में सुमिंग पूल इत्याद में घूमने का एक सुख उठाने का एक मनोबल होता है तो चौथा घहर अगर शुभ ग्रहों से युक्त है मालो यहां चंद्रमा बैठा है तो जातक को सुख समर्द्धी देगा मा का सुख वाहन का सुख सुविंग पूल का सुख अच्छे मकान का सुख कोठी का सुख देगा लेकिन अगर यहां कुरूर ग्रह बैठ गए तो मा के घर का विनाश कर देगे क्योंकि यह मा का घर है यह दसमस्थान कर्म है कर्म से होने प्राप्त होने वाला सुख है चतुर्थ भाव अभी हम कर्म पर नहीं पहुँचे अभी हम सिर्फ 28 वर्ष में पहुँचे हैं और हमको मकान की जरुरत पड़ गई पता लगा यदि यहां पर बैठा हुआ ग्रह शुभ है तो अच्छा मकान यहां सुभ ग्रह बढ़िया परिनाम देते हैं लेकिन शनी मंगल राहू केतू जैसे ग्रह यदि बैठे होंगे तो जातक को अपने घर में रहने नहीं देंगे जन्मभूमी से अलग जा करके बसाएंगे आप यह प्रेक्टिकल करके देख लीजिए अपनी जन्मखुली में यदि आप वहां अपने घर में जन्मभूमी पर रहते हैं तो जातक का जो वो ग्रह है वो इस्थिर प्रकृति का होगा जैसे यहां पर इस्थिर राशी है और यहीं पर शनी बैठ जाएं तो कि इस्थिर राशी के स्वामी शनी है तीसरे घर का बल चवथे से कम हो तो जातक अपने घर में निवास अस्थान जन्मस्थान पर रहता है क्योंकि यह चर राशी है चर राशी का स्वामी यहां बैठेगा तो जातक अपने जन्मभूमी पर रह सकता है लेकिन यहां का स्वामी यदि यहां बैट गया तो यह चर राशे में होने की काण जातक अपने जन्म भूमी छोड़ करके अलग रहने लग जाएगा यहां पर बैठे वेग्रहे जातक की मा के उपर बड़ा प्रभाव डालते हैं मा का इसने हैं करुणा दया इत्यादी दर्शाते हैं यह केंद्र भी है केंद्र में बैठा हुआ अग्रहे समुचित रूप से अपने सभी घरों में प्रभाव रखता है केंद्र को पावर देता है चलिए उसके बाद चलते हैं अब जातक को कर्म के माध्यम से यदि ये 18 वर्स 27 वर्स से पहले ये घर जागरत है तो जातक को बच्पन में 18 वर्स से पहले ही पुलिस की नौकरी वर्दी वाली नौकरी आगनी शमन विभाग या फिर किसी बिशिष्ट पद की प्राप्ती बल पौरों से करवा देती है और तब जातक को सुख मिलता है सुख का घर ये है मजबूत हो गया जातक के सुख के बाद जातक को विद्या इस्थिर है साधना इस्थिर है धान साधन भजन ये सब का घर ये है पाँचवा घर अंतर्शक्तियों का घर है पाँचवा पाँचवे में अंतर्शक्ति जातक को अगर है तो इंट्यूशन्स जरूर होगी उसको ऐसा जातक यहां से बैट करके शुद्ध ग्रह होने पर सभी का अवलोकन करता है मूल त्रिकोर में बैठा हुआ भाग्य को भी अवलोकन करेगा आमदनी को भी अवलोकित करेगा कहीं न कहीं लगन को भी अवलोकित करेगा कहीं न कहीं धन को भी अलोकित करेगा बल पौरुश को अवलोकन करेगा शुब ग्रह होने पर जातक यहां से बैट के इंट्यूशन के द्वारा हर चीज को विचार के द्वारा विशुद्ध कर लेगा पर यह घर मजबूत होना चाहिए क्योंकि यह घर पुत्र का भी है यदि यहां पर कोई ग्रह शुब बैठा है तो पुत्र शुब अवस्था में सुक देने वाला होगा यदि यहाँ पर कोई अशुभ बैठा मानली जो यहाँ बुद्ध बैठ गया है, यहाँ मीन राशी है, मीन राशी में बुद्ध नीच का हो जाता है, तो जातक का जो पुत्र होगा वो मूड़ होगा, भोला भाला होगा, जातक स्वयम भी अच्छे विचार करने में होगा मूर्खता पूर्ण हर्कते करेगा अधिक बोलेगा और अनावश्यक बोलेगा तो लोग उसे मूर कहेंगे परन्तु यहां बैढ़ जा ब्रहस्पती पुत्र का सुख देगा पुत्र शुद्ध होगा धन अईश्वरिय कीरती अनुशासन राज्यसत्ता इन सब का देने ब्रहस्ति बैठ जा यहां बढ़िया चंद्रमा यहां बैठेगा पुत्रियां ज्यादा होग शुक्र बैठेगा तो जातक को प्रेमी बना देगा मैं जातå प्रेम प्रणय में बहुत अभिलाशा रख करके किसी ना किसी विशे को जब भी सोचेगा तो ещёलल उसका एक भोग ही लक्ष होगा pushed में जड़ी मीनम new ने शुक्र बैठ जाएं कर्क में शुक्र बैठ जाएं धुर्श शुक्कर बेढ़ जाएं तुला में शुक्र बेढ़ जाएं तो जा तक एक ही लक्ष होता है कि अपने को किसी भी प्रकार से अईश्वर्य और आराम देवाली वस्तुवों को ही कठा करना संग्रह करना भोग सामगरी कठा करना प्रेम के प्रती उस समय हमेशा सजग रहता है और उसके अंदर उदारता होगी करना होगी लेकिन लक्ष होगा क्या भोग भोग लक्ष होने के कारण उसके भोग मिलते भी है क्योंकि ये पाचवा घर दिक्ती के संकल्पों को शिद्र करता है तो जब पाचवे घर में भोग प्रतायक ग्रह बैठे होंगे और उसकी इच सब्सक्राइब करेगा क्योंकि पांचवे घर संकल्प है और पांचवे घर के किये हुए संकल्प सभी घर को मजबूत कर देते हैं यहां से प्रेम की धारा उठी और यहां भोग में आकर उसका पराक्रम बल भुजा, क्रिया जैसे तीसरा घर भुजा है तो पंचम से तीसरा घर सपतम है सपतम घर भोग है सपतम घर पत्नी का घर है जीवन साथी का घर है तो जब यहां से संकल्प उठा तो उसके भोग की इच्छा होगी और वो कार्या नुएन कर देगा कारे को सोच को क्रिया में परणित कर देगा अपने कर्म में परणित कर देगा तो यह घर भोग सुख का अनंत आनंद देने के लिए बेशक मैं यह शब्द कह रहा हूँ अनंत वाली बात गलत है लेकिन हर भोग का अन्त होता है यदि ये घर सही हो गया अच्छे संकल्प हो गये तो जाता कि योग में जीवन जीता है और उसका ये भोग का घर जो है वो योग में बन जाता है लिहाजा वो बिक्ति अपने धर्म में जीवन को जी करके पती-पत्नी सहित परिवार सहित मर्यादा में अंकुस में रहकर के अपने संकल्पों को परमात्मा के ध्यान भजण में मिला देता है और तब उसका भोग बन जाता है ठीक तीसरा घर योग भोग से तीसरा घर योग भजन ध्यान सुमरन कुल परमपरा की मर्यादा का निर्वाहन करने वाला भाग्य और विद्या आंतरिक विद्या आध्यात्मिक विद्या गुरुजनों से प्रीति देने वाला होता है तो इसने क्रिया का जब चै किया अपने भोगों की समाप्ती हुई तो इसके अंदर मोक्ष के प्रती भजन के प्रती इच्छा जागरित हुई और ये भजन के द्वारा ततकाल अपने भजन के द्वारा प्राप्त योग को भक्ती योग को मोक्ष योग को प्राप्त करके आमधनी पिया जाता है। आमधनी पिया उसके बाद जब अंतिम छण होता है तो इसका बल पराक्रम प्राप्ति भाग्य से प्राप्ति आमधनी है। दान, नमबर दो भोग, नमबर तीन छए यानि बिनाश, ये बिनाश की अवस्था को दर्शात है। यदि ये घर मजबूत हो गया, तो उसका योग, धन, प्राप्त, सतकर्म में खर्च करने का होगा। ये घर बे है। तो यहां से बचपन शुरू हुआ और सुख तक आए, पुत्र तक आए, पुत्र की इच्छा, संकल्प की इच्छा, विद्या की पावर, इंट्यूशन्स, यहां करके भोगों में, धर्म में भोगों में, उसने अपने को, बल को, बीरी को छरित कर दिया। और तब योग की प्राप्ती हुई, योग से उसे, जो आमदनी हुई, उसने खर्च कर दिया, और तब वो मौक्ष की प्राप्ती कर लेता है। इसलिए बच्पन यदि बुरे ग्रहों से आक्षादित है, तो विक्ति को बच्पन में रोग सताएंगे, मृत्यू भी कई बार हो जाती है। और दूसरा घर विद्या, वानी इत्यादी है, तो दू आपके बच्पन के मित्र कैसे होंगे, यदि यहां बैठा हुआ ग्रह बुरा है, तो मित्र बुरे होंगे, सोसाइटी बुरी होगी, नशापत्ती में जीवन जाएगा, और तब आदमे को सुख कहां होगा, जब सुख नहीं होगा, तो बिचिप्त हो जाएगा, इंट्यू स्थित की, जो मृत्यू है, म्रत्यू काल की स्थिती भी बुरी हो जाती है, और मृत्यू का कारण भी यहां का भाव बता देता है, अर्था, किन कारणों से मृत्त्ती होगी, यदि 38 घर का स्वामी, यहां मंगल के राशीं बैठा है, तो लडाई जगडों में, बिबाद मे भोगों के कार्ण मृत्य होगी इसी तरह से हमें हर घर को देखना है अब यह विशय तो हम अगले बाट वीडियो में बाटेंगे लेकिन मेरा मूल उद्धिश्य था यदि बचपन में ब्यक्ति को दुख और सुख देखना हो तो लगन को देखना चाहिए चतुर्थ स्थान तक युवावस्था तक उसके शुभ ग्रह जातक को शुभ कर्म में प्रिरित करते हैं अशुभ ग्रह जातक के बचपन को खतम कर देते हैं खराब कर देते हैं नश्ट कर देते हैं और सुख उसको नहीं मिलता है तो भोग, योग, रोग, मोक्ष, इन सब के लिए हमारी कुंदली में शुब अशुब ग्रहों का प्रभाव, हमारे जीवन के लक्ष को दर्शाता है, आपका लक्ष क्या है? वीडियो में यह है, इसलिए मैंने बताया कि आपको समझ आए, बच्पन कैसा, जवानी कैसी, विद्या कैसी, भोग कैसा, रोग, योग और मोक्ष कैसा, इसलिए इस वीडियो को हम यहाँ पर बिराम देते हो सकता है, आपको समझ में ना आए, मुश्किल आए, लेकिन जब आ आपके उस कमेंट को आगे समझाने का भी प्रयास करेंगे, यहाँ पर हम लेते हैं विद्या, अगले वीडियो में आपके साथ हम पुनह विश्य की चर्चा करेंगी, नमस्कार जश्य कुष्ण परणाम।